दूली और मेरी engagement का फैसला दूली ने अवाम के उपर चोड़ा था क्यों engagement ते रिया या अवाम की तो इसलिए मैंने अवाम से vote लिया और vote येस के हक में है आज engagement के लिए vote मांग रहा है कल पता नहीं किसकिस चीज में वोट मांगता फिरेगा है कि नहीं तो आप मैं डॉली से रिकर्स करता हूं कि वो अवाम के इस वोड की रिस्पेक्ट करें और हम मेरी और अपनी एंगेजमेंट का दुबई में इलान करें दुबई में क्यों पाकिस्तान में क्यों नहीं यहां तुझे जुखिया लगने का खत्रा है यहां शादी हो रही है या इंडियन ड्रामा चल रहा है आगे क्या होगा जानने के लिए देखिये नेक्स्ट एपिसोड चलो भई देख अपने क्या करता है तो कैसे हैं आप सब आप सब को वेलकम है मेरी वीडियो में अब सबसे पहले अपनी सीट बेल्टे बाण लो क्योंकि आज हम सबसे पहले नदीम नानी वाले को देखने वाले हैं जो आजकल अपने रिष्टे देखता फिर रहा है इस वीडियो को टापिक कुछ और था और मैं ये वीडियो बना चुका था लेकिन फिर अचानक नदीम नानी वाला मार्किट ले अपनी नई चवल के साथ पहुंच लिया तो मैंने सोचा क्यों ना पहले इसे रगरा जाए अब तुम सब भी अपनी बंदूके निकालो और तबाई फिरने के लिए तयार हो जाओ दक्की बाई ने अपने चैनल में एक वीडियो पोस्ट की दो दिन पहले और तुसने डोले के लिए बहुत सी गल्फ अलफास का चनाव दिया तो तुझे क्या तक्लीफ है डक्की का चैनल उसकी मर्जी वो जैसी मर्जी वीडियो पोस्ट करें और वो डॉली के बारे में जो भी कहे तूने डॉली का ठेका उठा रखे है पता नहीं क्यों ये बंदा अपने आपको TikTok का मालिक समझते है TikTok को कोई भी फड़ा हो आजाता ही अपना पंगा डालने पता नहीं कौन सा कीड़ है इसके अंदर जो इसे सुकून नहीं लेने देता अब आते हैं इसके शादी के ड्रामे की तरफ ये सारा ड्रामा इसने सिरफ सस्ती फेम हासिल करने के लिए किया है अगर तुम्हें याद हो तो आज से 2-3 साल पहले भी इसी तरह का सरकस लगाया गया था अब आते हैं इस वीडियो के रियल टॉपी की तरफ इस दुनिया में बहुत सी ऐसी चीज़े होती है जो अंडर रेटेड होती है जैसे के अंडर रेटेड सिंगर्स अंडर रेटेड एक्टर्स और अंडर रेटेड यूट्यूबर्स लेकिन आज हम बात करने वाले हैं टिक टॉक की अंडरेटिड मिक्स मखलूक के बारे में सबसे पहले तो तुम लोग इनके लिए तालियां बजाओ क्योंकि ये दिन रात सुबा शाम एलक्स भटी को तक्कर देने की कोशिश कर रहे हैं अब तुम ही मुझे बताओ कि आखिर इससे ज्यादा गर्ली और क्या होगा इस सलीम की हर एक अदा में सलीमा की जलक है लोग दूसरों के बारे में कंफ्यूज होते हैं ये खुद के बारे में ही कंफ्यूज है नाम सलीम है लेकिन इंस्टा बायों में शीज स्लैश हर लिख रख रख है शुकर है पाकिसान में प्राइड प्रेड नहीं होती वरना ये मखलूक रेंबो फ्लैग लेकर सरकों पर नास्तियों ही मिलती मैंने लोगंगो सेनीटाइजर में पानी डालते देखा था लेकिन शेंपू से हाथों को सेनीटाइज करते हुए पहली मर्थबा देख रहूँ देवकुफी का कोई अलाजी नहीं लेकिन मैं ज्यादा हैरान भी नहीं हूँ क्योंकर जिस बंदे को यहीं नहीं पता कि वो सलीम है या सलीमा उसे सैनिटाइजर ये शैंपू का घंटा पता होगा पहले हमारे मैयार तक तो आ जाओ फिर मुकाबले का मुका भी देंगे देख भाई मुझे तेरे मेयार तक आने हे नहीं क्योंकर तेरे मियार तक आने के लिए पता निए क्या कटवाणा पड़ता है वैसे एक बात बता तुझे शरम वरम ने आती वेल डन जिस बंदे के इतने खुबशूरत दोस्त होंगे हम उससे क्या ही एक्सपेक्ट कर सकते हैं दुनिया चांद पर पहुंच गई है और हमारा यूसफ चाचा अभी तक हवा में छलांगे मार रहा है यूसफ चाचा अगर आपका छलांगे मार का चांद पर जाने का प्रोग्राम है तो ऐसा नहीं हो सकता ये बड़ी अच्छी बात कही है खैर इस वीडियो को यहीं खतम करते हैं अब अगर तुम्हें वीडियो पसंदा यह तो लाइक करो इस वीडियो को लाइक है मैं 25 लाइक्स अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब ने किया तो सब्सक्राइब करो और हाँ वीडियो को शेयर लाजमी करना हो सकते है मेरे कुछ सब्सक्राइबर्स बर्जे मैं मिलता हूं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाए झाल झाल झाल